इकोलॉजी एक ब्रॉड वर्ड है जिसके अंदर आपको कई सारे इकोसिस्टम देखने को मिलेगा और इकोसिस्टम मैंने पहले भी मेंशन किया हुआ है कि स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ भी है। लॉइन है, ये टेम्परेचर को भी फील कर रहा है, ये लाइट को भी फील कर रहा है, ये रेनफॉल को भी फील कर रहा है, राइट। ये कई अदर फैक्टर्स को भी फील कर रहा है कि हम सेल लेवल पे क्यों नहीं बोल सकते, हम टिश्यू लेवल पे क्यों नहीं बोल सकते, हम ऑर्गन सिस्टम या ऑर्गन लेवल पे इकोलॉजी को क्यों नहीं मेंशन कर सकते। हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है sankalp भारत के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मुझे उम्मीद है आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी, आपकी सेहत भी बहुत अच्छी होगी और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से धन्यवाद इस पॉडकास्ट सीरीज को इतना प्यार देने के लिए। और आज का जो टॉपिक है दोस्तों, आज का जो टॉपिक है that is organism and population. तो शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक को। अगर इस यूनिट की बात करें so this unit is comes under ecology. Ecology की अगर हम बात करें, when we talk about ecology, so ecology is study of biotic and abiotic component. यहां पे आप देखिए स्टडी की बात करते हैं और एक बेटर डेफिनेशन की अगर मैं बात करूं यहां पे तो अपन मेंशन कर सकते हैं कि study of interaction between organism and its environment. एक जो बायोटिक कंपोनेंट है ऑर्गेनिज्म और जो एक एबायोटिक कंपोनेंट है जो उसका एनवायरनमेंट है, इसके बीच के जो इंटरेक्शन है उसकी स्टडी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसकी स्टडी को कहते हैं इकोलॉजी। यहां पे एक और शब्द निकल के आता है दैट इज इकोसिस्टम, जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इकोसिस्टम में आप बात करते हो interaction of biotic and abiotic. थोड़ा सा डिफरेंस है, मैंने पहले भी इसको कोट किया हुआ है। यहां पे अगेन बताता हूं कि इकोलॉजी एक ब्रॉड वर्ड है, इकोलॉजी एक ब्रॉड वर्ड है जिसके अंदर आपको कई सारे इकोसिस्टम देखने को मिलेगा और इकोसिस्टम मैंने पहले भी मेंशन किया हुआ है कि स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ भी है। अगर हम इंडिया की बात करें, भारत की बात करें, तो इकोलॉजी को लाने वाले जो प्रोफेसर रामदेव मिश्रा हैं उनको हम फादर ऑफ इंडियन इकोलॉजी भी बोलते हैं। He is father of Indian ecology, जिन्होंने इकोलॉजी को इंडिया में और विस्तृत लेवल पर एक्सप्लेन किया और बेटर वे में इस पे स्टडीज शो की। ओके, आगे समझते हैं। अगर हम इकोलॉजी की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे जो इंटरेक्शन है जिनकी हम स्टडी कर रहे हैं वो बायोटिक बायोटिक हो सकते हैं, एबायोटिक एबायोटिक हो सकते हैं, एबायोटिक और बायोटिक हो सकते हैं। समझिए चीज को कि जो लिविंग लिविंग है उनके बीच में इंटरेक्शन हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे समझ के देखिए, एक शेर है और वो दूसरे शेर के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, राइट। तो लिविंग लिविंग के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। यहां पे आप दूसरा एग्जाम्पल एक कोट करके देखिए कि जो लिविंग है वो नॉन लिविंग के साथ भी या फिर बायोटिक जो कंपोनेंट है वो एबायोटिक के साथ भी इंटरेक्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे समझिए कि यही जो लॉइन है ये टेम्परेचर को भी फील कर रहा है, ये लाइट को भी फील कर रहा है, ये रेनफॉल को भी फील कर रहा है, राइट। ये कई अदर फैक्टर्स को भी फील कर रहा है। So this is interaction between biotic and abiotic.
ओके, सिमिलर मैनर में आप एबायोटिक एबायोटिक को भी मेंशन करते हैं इकोलॉजी के अंडर। जैसे कि आप बात करें कि रेनफॉल हो रहा है और रेनफॉल की वजह से सॉइल का इरोजन हो रहा है, तो यहाँ पे एबायोटिक और एबायोटिक के बीच में भी इंटरेक्शन देखने को मिलता है। हम अब आगे की शुरुआत करते हैं और बात करेंगे लेवल्स ऑफ इकोलॉजी की। लेवल्स ऑफ इकोलॉजी की अगर हम बात करें तो आप सबसे पहले जो लोएस्ट लेवल को, सबसे स्मॉलेस्ट लेवल को शो करते हैं, that is organism level ecology. हाँ दोस्तों, ऑर्गेनिज्म लेवल इकोलॉजी। अब आपके माइंड में एक सवाल भी आ रहा होगा कि हम सेल लेवल पे क्यों नहीं बोल सकते, हम टिश्यू लेवल पे क्यों नहीं बोल सकते, हम ऑर्गन सिस्टम या ऑर्गन लेवल पे इकोलॉजी को क्यों नहीं मेंशन कर सकते। तो बात को समझिए कि हम यहां पे बात करते हैं study of interaction between, right. यहां पे आप इंटरेक्शन की जब बात करोगे तो ऑर्गन ऑर्गन इंटरेक्ट हो सकता है, कर भी रहे हो, but that is not visible to us, right. अगर हम विजुअल मैनर में, अगर हम एक्टिव मैनर में जो इंटरेक्शन देखते हैं वो एक कंप्लीट बॉडी का देखते हैं अदर बॉडी के साथ, राइट। सो लोएस्ट लेवल पे जो आप रखते हो that is organism level ecology. हाँ, आप एक बात और कह सकते हैं कि सेल लेवल इकोलॉजी पे जहां पे पूरा पूरा ऑर्गेनिज्म ही सेल, सिंगल सेल का बना हुआ है, वहां पे आप जरूर मेंशन कर सकते हैं कि ऑर्गेनिज्म लेवल इकोलॉजी और सेल लेवल ऑफ इकोलॉजी, जहां पे फॉर एग्जांपल अमीबा की बात करें, एक अमीबा दूसरे अमीबा से इंटरेक्ट कर रहा है, एक, अ, पैरामीशियम दूसरे पैरामीशियम से इंटरेक्ट कर रहा है, right. In this case you can say cell level of ecology, because यहां पे सिंगल सेल ही कंप्लीट ऑर्गेनिज्म को शो कर रहा है। ओके, इसको हम फिजियोलॉजिकल इकोलॉजी भी बोलते हैं क्योंकि यहां पे आप देखेंगे कि जो ऑर्गेनिज्म है उसकी जो फिजियोलॉजी है वो दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ भी इंटरेक्ट कर रही है, right. So physiology level of ecology भी हम यहाँ पे मेंशन करते हैं। सो सबसे छोटा लेवल जो आप मेंशन करोगे इकोलॉजी में, लेवल ऑफ इकोलॉजी में जब बात करेंगे तो that is organism level ecology. यहां पे एक बात और समझिए और इसको कुछ एग्जाम्पल के साथ समझने की कोशिश करिए। जैसे मैं ऑर्गेनिज्म लेवल इकोलॉजी की जब बात करूंगा तो आप देखेंगे कि जो एक टाइगर है, जैसे इस एग्जाम्पल, एग्जाम्पल को समझ के देखिए कि number of tiger in a forest, तो आप टाइगर के नंबर की बात कर रहे हो, राइट, कि कितने टाइगर है, राइट। आप ऐसे देखो कि जो, अ, डॉग है, dog bark in the, uh, bark on the street, जैसे कुत्ते सड़क पर भौंकते हैं, राइट। ऑब्वियस सी बात है वो ऑर्गेनिज्म लेवल पे इंटरेक्शन चल रहा है, वो ऑर्गेनिज्म लेवल पे, अ, एक्टिविटी हो रही है, right. So that is my dear friend organism level ecology. Next जो लेवल आता है ऑर्गेनिज्म लेवल के बाद, उसके बाद हम मेंस-, उसमें मेंशन करते हैं पॉपुलेशन लेवल इकोलॉजी। तो यहाँ पे एक छोटा सा सवाल भी आता है कि व्हाट इज पॉपुलेशन। अगर आप पॉपुलेशन को ऑर्गेनिज्म से अलग करना चाहते हैं, सो टेक 3 सेकेंड, सोच के देखो कैसे आंसर करोगे। यस, आप बिल्कुल सही सोच पा रहे हैं। देखो, जब हम सिंगल ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं तो वहां पे वो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है। जब आप पॉपुलेशन की बात कर रहे हो तो पॉपुलेशन में मेंशन करते हैं group of member of same species in a geographical area. एक किसी ज्योग्राफिकल एरिया में, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया की आप बात करें, एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में जो group of individual of same species है एट अ टाइम, उसको आप पॉपुलेशन बोल रहे हो।
एक एरिया आपको मेंशन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, और उसको आप क्या मेंशन कर रहे हैं, उसको आप पॉपुलेशन मेंशन कर रहे हैं। ओके, जैसे आप इस तरीके से समझ के देखिए कि ऑर्गेनिज्म की जब हम बात करते हैं तो ऑर्गेनिज्म की बर्थ होती है, बट जब पॉपुलेशन की बात करोगे तो बर्थ रेट बात की बात करोगे। बर्थ रेट, आप डिफरेंस समझिए। जब आप ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हो तो वहां पे डेथ की बात करते हो, यहां पे डेथ रेट की बात करते हैं। जब आप ऑर्गेनिज्म की बात करते हो तो वहां पे सेक्स, मेल और फीमेल सेक्स की बात करते हो, यहां पे सेक्स रेशियो की बात करते हो। आई होप आप डिफ्रेंशिएट कर भी पा रहे हैं कि जो ऑर्गेनिज्म है उससे और जो पॉपुलेशन है उससे क्या अंतर है, उसमें क्या अंतर है। सो आफ्टर दिस नेक्स्ट हम बात करते हैं कम्युनिटी लेवल ऑफ इकोलॉजी की। कम्युनिटी लेवल ऑफ इकोलॉजी में आप क्या देखेंगे कि यहां पे अलग-अलग जो पॉपुलेशन है वो एक एरिया में रह रहे हैं, राइट। और मोस्टली आपको नेचर में ऐसा ही देखने को मिलेगा भी। ऐसा नहीं है कि किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की, सिंगल ऑर्गेनिज्म की एक एरिया में सिर्फ और सिर्फ पॉपुलेशन ही दिखे, वहां पे आपको एक्चुअली कम्युनिटी दिखती है। जहां पे डिफरेंट डिफरेंट जो पॉपुलेशन है वो एक सेम ज्योग्राफिकल एरिया में रह रहे होंगे। और यहां पे आप बात करते हो फूड चेन और फूड वेब की। आप पॉपुलेशन में फूड चेन और फूड वेब की बात नहीं कर सकते। आप जब बात करेंगे कम्युनिटी की तो यहां पे आप मेंशन करेंगे कि फूड चेन दिख रही होगी, क्योंकि एक जो स्पीसीज का लेवल है, एक जो पॉपुलेशन है वो दूसरी पॉपुलेशन से इंटरेक्ट कर रहा है। यहां पे फूड वेब देखने को मिलेगा, हालांकि नेचर में आपको फूड वेब ही देखने को मिलती है। सो, यहां पे आप बात करते हैं फूड चेन और फूड वेब की। नेक्स्ट जो हाईएस्ट लेवल ऑफ इकोलॉजी आप बात करते हो लेवल ऑफ इकोलॉजी में, that is biome level. Biome level में आप क्या देखते हो कि कई सारी कंट्री एक साथ एक बायोम के अंदर भी आ सकती है। So that is called biome ecology. यहां पे आप क्या देखते हैं कि यहां का जो रेनफॉल का लेवल है, यहां पे जो टेम्परेचर का लेवल है, यहां पे जो फिजिकल फैक्टर होते हैं वो उस एरिया के एनवायरनमेंट को सेट करते हैं। और उस एरिया के जो उस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, उस एरिया ना बोल के उस बायोम के ओवरऑल स्ट्रक्चर के according, average rainfall, average temperature, average abiotic factor के अकॉर्डिंग वहां पे क्या डिसाइड होता है, वहां पे डिसाइड होता है वहां की वेजिटेशन, कि वहां की फ्लोरा कैसी होगी। और वहां का जो वेजिटेशन होता है वो डिसाइड करता है कि वहां पे मिलने वाले ऑर्गेनिज्म कैसे होंगे। आप सोच के देखिए, अगर कोई डेजर्ट एरिया है, डेजर्ट एरिया में वहां पे जो प्लांट होंगे, वहां पे जो वेजिटेशन होगा अकॉर्डिंग टू डेजर्ट कंडीशन होगा, उसमें एडेप्टेशन के इवेंट इन्वॉल्व होंगे, उन्होंने एडेप्ट कर रखा होगा इस एनवायरनमेंट को, और उसी के अकॉर्डिंग वहां की क्या होगी, फाउना भी होगी, वहां के एनिमल मेंबर भी होंगे। Are you getting my point? Good. यहां पे एक वर्ड मैंने यूज किया एडेप्टेशन, राइट। तो ये एक ऑर्गेनिज्म लेवल की बात हो गई। जब आप माइग्रेशन की बात करते हो तो ऑर्गेनिज्म लेवल पे बात करते हो, आप इमिग्रेशन की बात करते हो और एमिग्रेशन की बात करते हो तो ये ऑर्गेनिज्म लेवल की बात हो गई, राइट। सो इन्हीं सारी चीजों को और डिटेल में कवर करेंगे। हालांकि आप लोगों के सिलेबस में जो एबायोटिक फैक्टर है वो हटा दिए गए हैं, इसीलिए मैं बस नाम लूंगा और नेक्स्ट टॉपिक पॉपुलेशन पे आ जाऊंगा। हमारा जो इस चैप्टर का डिटेल वर्जन है, जो डिटेल कंटेंट है, that is on population ecology. So आप अगर एबायोटिक फैक्टर की बात करते हैं तो यहाँ पे हम मोस्ट इंपॉर्टेंट मेंशन करते हैं टेम्परेचर को। टेम्परेचर के बाद आप वाटर को मेंशन करते हैं, क्योंकि टेम्परेचर काफी हद तक वहां के पूरे पूरे वेजिटेशन को डिसाइड करेगा।
राइट। जो वाटर है वो वहां के वेजिटेशन को डिसाइड करेगा। अगर लैंड का वेजिटेशन, अ, अ, अगर जो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है वहां पे देखेंगे या एक्वेटिक इकोसिस्टम है वहां पे देखेंगे, यहाँ का जो वेजिटेशन होगा ये ऑब्वियस सी बात है वाटर डिसाइड करेगा। And water is again a very important abiotic factor. Water एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एबायोटिक फैक्टर है। आप वाटर के बाद बात करते हैं लाइट, राइट। आप अर्थ पे देखें या टेरेस्ट्रियल रीजन में देखें, टेरेस्ट्रियल रीजन में देखें तो लाइट तो कम अराउंड ऑब्वियस बराबर फैली हुई होती है। जब वा-, मगर वाटर में जाते हैं तो स्टार्टिंग में जो, अ, डेप्थ ऑफ, अ, वाटर है वो कम होगी तो वहां पे लाइट इजीली पेनिट्रेट करेगी, और आगे जाएंगे तो थोड़ी और कम हो जाएगी, फिर और आगे जाएंगे और कम हो जाएगी, मगर डीप सी तक लाइट पहुंचती नहीं है। तो वहां पे जो फैक्टर लाइट है वो अलग तरीके से काम करता है, राइट। सो ये कुछ एबायोटिक फैक्टर हैं जिनको आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया, इसीलिए हम इनको डिटेल में नहीं कवर कर रहे हैं। We are going to start about population. So समझेंगे पॉपुलेशन इकोलॉजी किस तरीके से हमको कवर करना है। ओके, तो अब हम बात करेंगे पॉपुलेशन इकोलॉजी की। सबसे पहले और बेहतरीन तरीके से हम समझते हैं पॉपुलेशन क्या होता है। पॉपुलेशन की अगर हम बात करें तो जैसा कि मैंने पहले बताया, group of individual of same species in a geographical area, right. किसी एक ज्योग्राफिकल एरिया में एक ही प्रकार की स्पीसीज के कई सारे मेंबर जब रह रहे हैं, वो कंपटीशन कर रहे होंगे, वहां पे वो रिसोर्स को शेयर कर रहे होंगे और वो इंटरब्रीड भी कर सकते हैं, राइट। स्पीसीज की अगर हम, अ, अ, मेयर के अकॉर्डिंग डेफिनेशन की बात करें तो वो इंटरब्रीडिंग स्पीसीज की बात करते हैं, बट इन इकोलॉजी अगर आप बात करें तो आप पॉपुलेशन उसको भी बोल सकते हैं कि आपने रोज के प्लांट की ट्विग को कट किया और दूसरी जगह लगा दिया, ट्विग को कट किया दूसरी जगह लगा दिया, ट्विग को कट किया दूसरी जगह लगा दिया। अब उनसे बनने वाले जितने भी रोज के प्लांट होंगे, राइट, जितने भी गुलाब के पौधे होंगे, वो सारे के सारे पौधे एक पॉपुलेशन में काउंट होंगे। या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि चाहे सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहे हो चाहे एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहे हो, उनसे बनने वाले जितने भी मेंबर होंगे वो सारे के सारे मेंबर बच्चों काउंट होंगे पॉपुलेशन के अंदर। मुझे उम्मीद है आप बेहतरीन तरीके से समझ पा रहे होंगे कि इकोलॉजी में सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग हो चाहे एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग हो, दोनों को ही हम कहां पे काउंट करेंगे, दोनों को ही हम काउंट करेंगे पॉपुलेशन के अंदर। अब हम आगे बात करते हैं कुछ पॉपुलेशन के एट्रीब्यूट्स की। पॉपुलेशन के एट्रीब्यूट्स या फिर उनके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात जब करेंगे तो आप यहाँ पे मेंशन करते हैं बर्थ रेट के बारे में, यहाँ पे आप मेंशन करते हैं डेथ रेट के बारे में, यहाँ पे आप मेंशन करते हैं सेक्स रेशियो के बारे में, राइट। यहाँ पे आप पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करते हैं, यहाँ पे आप पॉपुलेशन ग्रोथ की बात करते हैं, फिर ग्रोथ के मॉडल्स भी हैं कुछ। So these are all about, this is about attributes of population. Population के ये एट्रीब्यूट है, इनमें एक एक करके हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एट्रीब्यूट बर्थ रेट को समझते हैं। ओके, एक बात समझिए कि जब आप ऑर्गेनिज्म की बात करते हैं तो ऑर्गेनिज्म के रेस्पेक्ट में आप क्या बोलते हो कि बर्थ हो रही है, बट जब आप पॉपुलेशन के रेस्पेक्ट में बात करोगे तो यहाँ पे बर्थ रेट की बात करोगे। So what is birth rate? आप मेंशन करते हैं कि number of birth per capita in a given time, एक गिवन टाइम में पर कैपिटा कितने मेंबर ऐड हो रहे हैं, This is birth rate. <coughs> आप इसको ऐसे समझ के देखिए, आप इसको ऐसे समझ के देखिए कि मान लीजिए कि एक पर्टिकुलर एरिया में जो स्टार्टिंग में नंबर ऑफ रोज गुलाब के पौधों की जो संख्या थी, राइट, गुलाब के पौधों की जो संख्या थी वो कितनी थी, 20, और एक समय के बाद वो कितनी हो गई, मान लीजिए 30, राइट। तो आप कैसे यहां पे बर्थ रेट निकालेंगे? आप हमेशा एक फॉर्मूला याद रखिए, आप एक फॉर्मूला याद रखिए कि change upon initial, change upon initial, और आपका बर्थ रेट निकल के आ जाएगा। चेंज अपॉन इनिशियल का मतलब यहां पे समझिए क्या है कि आपने स्टार्टिंग में इनिशियल क्या लिया था, 20, तो 20 वैल्यू को आप नीचे रख दीजिए, चेंज कितने का आया, 10, 10 का चेंज आया, 10 वैल्यू को ऊपर रख लीजिए और इसको डिवाइड कर लीजिए, राइट। और जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो अराउंड 0.5 वैल्यू आएगी, 20 अपॉन 10 आप इसको डिवाइड करके देखेंगे तो अराउंड वैल्यू 0.5% आएगी, राइट। ओके, सो ये क्या हो गया, ये आपका बर्थ रेट हो गया कि 0.5% बर्थ रेट है। ये क्या है, 0.5% बर्थ रेट है। आप इसको ऐसे मेंशन करेंगे कि, और ये पर ईयर भी मेंशन कर सकते हैं या आप एक गिवन टाइम में मेंशन कर सकते हैं कि number of individual increase per year, right. ये बर्थ रेट की बात हो गई। सिमिलर मैनर में आप डेथ रेट की बात करते हैं। जब आप ऑर्गेनिज्म की बात करेंगे तो ऑर्गेनिज्म में डेथ होती है, बट जब आप बात करते हैं कहां पे, पॉपुलेशन की, तो पॉपुलेशन में डेथ रेट होती है। डेथ रेट को भी आप मेंशन करेंगे कि नंबर ऑफ इंडिविजुअल डाई या डिसअपियरिंग पर कैपिटा, कितने मेंबर चेंज हो रहे हैं, राइट, और पर इंडिविजुअल भी इस चीज को मेंशन करते हैं और विद टाइम मेंशन करेंगे आप इसको। सो यहां पे भी सेम फॉर्मूला लगेगा कि चेंज अपॉन इनिशियल। ऐसे समझ के देखिए, जब आप बोल रहे हैं कि आपके पास जो गुलाब के पौधे हैं वो कितने, स्टार्टिंग में आपके पास गुलाब के पौधे कितने हैं, 30, राइट, और एक पीरियड के टाइम वो कितने हो गए, 20, या फिर एक पीरियड के बाद वो 15 रह गए। तो आपने क्या देखा, चेंज कितने का आया, 15 का आया। सो 15 अपॉन 30 आप डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू भी 0.5 के अराउंड आ जाएगी। सो 0.5% डेथ पर इंडिविजुअल पर यूनिट टाइम आप मेंशन कर सकते हैं इसको, या इन अ टाइम आप मेंशन कर सकते हैं। आप यहाँ पे एनसीईआरटी के रेस्पेक्ट में, आप एक एक्सपेरिमेंट के रेस्पेक्ट में बात कर सकते हैं कि स्टार्टिंग में जो ब-, जो फ्रूट फ्लाई थी उनके नंबर कितने थे, मान लीजिए 40 थे, राइट, और after a period of time उसमें ही वो 8 कम हो गई या फिर 4 कम हो गई, राइट। तो आप चेंज को ऊपर रखोगे 4 अपॉन 40 और डिवाइड कर लीजिए इस वैल्यू को, ये वैल्यू 0.1 आ जाएगी। तो 0.1% क्या है यहाँ पे, डेथ रेट है। मुझे उम्मीद है आप लोग समझ पा रहे होंगे, राइट। तो ये क्या होगी भाई, डेथ रेट की बात होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेक्स रेशियो की। जब हम बात कर रहे होते हैं ऑर्गेनिज्म की, तो ऑर्गेनिज्म के रेस्पेक्ट में आप बोलते हो कि ये मेल है और ये फीमेल है, राइट, मेल फीमेल सेक्स की बात कर रहे होते हो, राइट। बट जब आप पॉपुलेशन की बात करेंगे तो पॉपुलेशन के रेस्पेक्ट में आपको सेक्स रेशियो बताना होगा, और सेक्स रेशियो को मेंशन करने का एक तरीका होता है कि आप मेंशन करिए कि अराउंड 985 फीमेल पर 1000 मेल, राइट। इस तरीके से मेंशन करने का तरीका होता है, right. This is how you represent sex ratio, female upon male, कि इतनी फीमेल पे 900 फीमेल पे कितना है, 1000 मेल है। तो आप यहां पे देखेंगे कि फीमेल का रेशियो कम होगा, या फिर आप मेंशन कर सकते हैं 1000 फीमेल पे 1000 मेल है। This is about sex ratio, ये आप बात कर रहे होते हैं सेक्स रेशियो की। ओके, अब हम आगे बात करते हैं। तो अब हम बात करते हैं एज डिस्ट्रीब्यूशन की। एज डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो यहाँ पे कुछ छोटी सी चीजें समझिए। मान लीजिए कि एवरेज जो ह्यूमन की लाइफ है, हम विद रिस्पेक्ट टू ह्यूमन बात करेंगे। अगर मान लीजिए एवरेज जो ह्यूमन की लाइफ है वो 70 ईयर है, 70 साल की है, तो आप देखेंगे यहाँ पे एज ग्रुप देखने को मिलेंगे। एज ग्रुप जैसे हम यहाँ पे डिवाइड करते हैं तीन एज ग्रुप को, पहले को बोलेंगे प्री रिप्रोडक्टिव। मान लीजिए 0 साल से या 1 साल से लेके जो 15 साल तक के बच्चे हैं हम उनको प्री रिप्रोडक्टिव ग्रुप में मेंशन कर रहे हैं, राइट। एज ग्रुप है हमारे पास, पहला ग्रुप क्या है, प्री रिप्रोडक्टिव। दूसरा क्या है, 15 साल से लेकर 45 साल तक के जितने भी मेंबर होंगे उनको हम रिप्रोडक्टिव ग्रुप में रखेंगे। और तीसरा ग्रुप हम क्रिएट कर रहे हैं पोस्ट रिप्रोडक्टिव ग्रुप, जहां पे आप मेंशन कर रहे हो कि 45 प्लस एज के जितने भी मेंबर हैं they are in post reproductive group. आप देखने, आप देखिए यहां पे तीन एज ग्रुप बन गए, और जब आप इन एज ग्रुप का जब आप ग्राफ प्लॉट करेंगे तो आपको तीन टाइप की पॉपुलेशन देखने को मिलेंगी, राइट। तीन टाइप की पॉपुलेशन, एक पॉपुलेशन आपको एक्सपेंडिंग देखने को मिलेगी, एक आपको स्टेबलाइजिंग मिलेगी और एक आपको डिक्लाइनिंग मिलेगी। यस, जब आप ग्राफ प्लॉट करेंगे इनके तो तीन तरीके के ग्राफ बन के सामने आएंगे, और इन ग्राफ को हम, अ, ट्रायंगुलर ग्राफ या फिर बेल शेप ग्राफ या फिर हम, अ, डिक्लाइनिंग ग्राफ को मेंशन करते हैं अनशेप ग्राफ। तीन तरीके के ग्राफ के रेस्पेक्ट में भी शो करेंगे। और ये जो पहला ग्राफ है जिसको हम मेंशन कर रहे हैं कि एक्सपेंडिंग काइंड ऑफ, ये आपको ट्रायंगुलर शेप का और पिरामिड शेप का देखने को मिलेगा। तो एक एक करके बात करते हैं। The very first is, the very first is triangular graph या फिर पिरामिड शेप ग्राफ। तो जब आप ग्राफ प्लॉट करेंगे in different different age group के रेस्पेक्ट में, तो आप तीन टाइप के ग्राफ देख रहे हैं। पहला आपको मेंशन किया गया ट्रायंगुलर शेप, जिसको आप पिरामिड शेप भी बोल रहे हो, राइट। एंड दूसरा आपको मेंशन किया गया stabilising kind of bell shape, और तीसरा आपको मेंशन किया गया अर्न शेप। अर्न शेप में आप क्या देखते हो कि वहां पे कंडीशन डिक्लाइनिंग मिलेंगी। पहले में आपको एक्सपेंडिंग मिलेंगी, दूसरे में कंडीशन आपको स्टेबलाइजिंग मिलेंगी और तीसरे में कंडीशन आपको डिक्लाइनिंग मिलेगी। एक एक करके बात करते हैं। द वेरी फर्स्ट इज, जो आपका पहला मिल रहा है वो पिरामिड शेप है, जिसको आप ट्रायंगुलर भी बोल रहे हो। आप इसमें कंडीशन क्या देखोगे कि एक्सपेंडिंग कंडीशन होगी। एक्सपेंडिंग कंडीशन कैसे होंगी, चाहे तीनों में से किसी की भी जब बात करें तो आप सबसे पहले प्री रिप्रोडक्टिव को एनालाइज कीजिए, क्योंकि प्री रिप्रोडक्टिव वाली जो एज ग्रुप है वही यहां पे डिसाइडिंग फैक्टर की तरह होता है। अगर उसका नंबर ज्यादा है तो वो एक्सपेंड करवाएगी, अगर उसका नंबर बराबर है या कम है तो वो स्टेबलाइजिंग की होगी। किसके कम है, बराबर है, वो रिप्रोडक्टिव के बराबर हो तो वहां पे कंडीशन स्टेबलाइजिंग होगी। और जहां पे प्री रिप्रोडक्टिव वाले एज के ही मेंबर बहुत कम होंगे, राइट, वहां पे कंडीशन डिक्लाइनिंग मिलेगी। समझिए पहले वाले को। सो, सबसे पहला है स्टेबलाइज, पहला है, सबसे पहला है आपका जो कंडीशन एक्सपेंड कर रहा है, राइट, एक्सपेंडिंग काइंड ऑफ। इसमें आप क्या देखेंगे, जो प्री रिप्रोडक्टिव वाले मेंबर हैं वो उनका नंबर ज्यादा होगा, फिर रिप्रोडक्टिव का उनसे कम होगा, और जो पोस्ट रिप्रोडक्टिव है उनका सबसे कम होगा। और ऐसी कंडीशन आपको पुअरली डेवलप्ड जो अनडेवलप्ड कंट्री है वहां पे मिलेंगी, क्योंकि वहां पे कंडीशन क्या है कि वहां पे कोई फैमिली प्लानिंग का कंसेप्ट नहीं है, वहां पे कोई ऑर्डर कंडीशन नहीं है, क्योंकि वहां पे आप क्या देख रहे हो कि ऑब्वियस सी बात है, जब एक पेरेंट है उनके छह छह सात सात बच्चे हैं, कैसे वो फीड कराएंगे उनको, राइट। मान लीजिए चार से पांच बच्चे हैं, कंसेप्ट इसीलिए आया गया हम दो हमारे दो, क्योंकि कंडीशन वहां पे एक्सपेंड हो रही थी। अब हमको उनको स्टेबलाइज करना है। जब आप सोच के देखिए, आपके पास अगर इतने रिसोर्स ही नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है वो जो आप बच्चे पैदा कर भी रहे हैं वो ऑब्वियस सी बात है वो एक पीरियड ऑफ टाइम पे नहीं सर्वाइव कर पाएंगे, वो अपने आप ही मर जाएंगे। सो ये पहली कंडीशन है जिसमें हम एक्सपेंडिंग कंडीशन शो कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे प्री रिप्रोडक्टिव मेंबर बहुत ज्यादा है और ये पुअरली डेवलप्ड कंडीशन को शो करता है, और पुअरली डेवलप्ड कंट्री में ये आपको कंडीशन देखने को मिलेगी। ये रिप्रेजेंट करता है कि यहाँ पे कोई फैमिली प्लानिंग का कंसेप्ट नहीं है। दूसरी कंडीशन में आते हैं, that is stabilising condition, right. इसको हम बेल शेप ग्राफ भी बोलते हैं, बेल शेप कंडीशन भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे जो पोस्ट रिप्रोडक्टिव है उनके कम नंबर कम है, जबकि आपको जो प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव के जो मेंबर है वो आपको बराबर देखने को मिल रहे हैं। यस, ऐसी कंडीशन आपको स्टेबलाइजिंग कंडीशन में आपको देखने को मिलेंगी। ये कंडीशन आपको डेवलपिंग कंट्री में देखने को मिलेंगी, डेवलपिंग कंट्री में जहां पे थोड़ी बहुत प्लानिंग वगैरह है, आप ऐसे मेंशन कर सकते हैं, जो कंपैरेटिवली भी थोड़े बेटर है। हाँ, यहां पे थोड़ा सा ऑर्डर हो सकता है कि यहां पे फैमिली प्लानिंग की कंसेप्ट लग सकते हैं, राइट। इसीलिए इसको हम क्या बोल रहे हैं, स्टेबलाइजिंग, क्योंकि सोच के देखिए जितने मेंबर जितने मेंबर आपके प्री रिप्रोडक्टिव हैं वही वाले आपके उतने ही आपके रिप्रोडक्टिव मेंबर हैं। तो कंडीशन क्या है, स्टेबलाइजिंग। मैंने अभी आपको पिछले ही पार्ट में मेंशन किया है कि ये प्री रिप्रोडक्टिव है जो डिसाइड करेगा कि ग्राफ कैसा बनने वाला है। अगर उसके मेंबर बहुत ज्यादा हैं तो वो कंडीशन एक्सपेंडिंग होगी, वो अगर बराबर है किसके साथ, रिप्रोडक्टिव के साथ, तो कंडीशन स्टेबलाइजिंग होगी। प्री रिप्रोडक्टिव अगर कम है, जैसा कि अभी आपको डिक्लाइनिंग के केस में मिलेगा, अनसेप में मिलेगा, राइट। बात कर लेते हैं अनसेप की। अनसेप में आप क्या देखेंगे, जो प्री रिप्रोडक्टिव है उनके में नंबर कम है, मगर आपको जो रिप्रोडक्टिव वाले हैं उनके नंबर ज्यादा है। ऐसा आपको डेवलप्ड कंट्री में मिलेगा। फॉर एग्जांपल जापान की बात करिए, वहां पे फैसिलिटी ही इतनी ज्यादा है, मतलब इतनी कॉस्टली है कि आप एफर्ट ही नहीं कर सकते। वहां पे वो बच्चे ही पैदा नहीं कर रहे, वहां पे वो शादी ही नहीं कर रहे। एक बार उनको पता है कि हम कैसे अपना खर्चा तो चला नहीं पा रहे, इनका कैसे चलाएंगे, एक्सपेंस बहुत ज्यादा है, आप ऐसे भी कह सकते हो, राइट। तो ये डेवलप्ड कंट्री का आपको सिनेरियो देखने को मिलेगा।
जहां पे वो फैमिली प्लानिंग उनको सब पता है, बट उनको पता है कि बेबी पैदा करने के बाद उनको हमको बहुत टेक केयर भी करना पड़ेगा, इसीलिए वहां पे नंबर ऑफ बर्थ रेट आपको कम देखने को मिल रहा है, राइट। इसीलिए वहां पे जो प्री रिप्रोडक्टिव एज के मेंबर है वो बहुत ही कम देखने को मिल रहे हैं, जबकि रिप्रोडक्टिव वाले ज्यादा हैं। तो यहां पे जो शेप बन के आता है वो क्या बन के आता है, अर्न शेप ग्राफ बन के आता है। So this is about population distribution की पॉपुलेशन किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट है। यहां पे मेंशन किया मैंने, एज ग्रुप मिलेंगे, pre reproductive, reproductive and post reproductive, और इनके बेसिस पे जब आप ग्राफ प्लॉट करोगे तो तीन टाइप की पॉपुलेशन मिलेंगी, एक्सपेंडिंग, स्टेबलाइजिंग और डिक्लाइनिंग। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे आगे। ओके, तो अब हम बात करेंगे नेक्स्ट पॉपुलेशन डेंसिटी की, कि पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होती है। अगर हम पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो आप इसको ऐसे समझिए कि number of individual per unit area at a given time, कि कितने इंडिविजुअल हैं, राइट, कितने इंडिविजुअल है पर यूनिट एरिया। आपको चीजें थोड़ी सी रिलेटिव लगेंगी, मगर यहां पे मैं डिफरेंस क्लियर कर देता हूं, ठीक है। पॉपुलेशन डेंसिटी को हम मेजर करते हैं बिकॉज कि हम इंपैक्ट देखना चाहते हैं, impact of resource on competition and other component, right, कि जो रिसोर्स है उसका अदर जो फैक्टर्स हैं, जो इंटरेक्शन है, उन पे क्या फर्क पड़ता है। आप पॉपुलेशन डेंसिटी को समझिए। पॉपुलेशन डेंसिटी अलग-अलग केस में अलग-अलग तरीके से मेजर होगी। फॉर एग्जांपल आप ऐसे सोच के देखिए कि एक पेड़ है, एक बरगद का बहुत बड़ा पेड़ है, उस पर खूब सारे क्या है, या फिर उसके चारों तरफ, उसके चारों तरफ छोटी-छोटी ग्रास है, फॉर एग्जांपल पार्थेनियम है। तो आप यहां पे कैसे कैलकुलेट करेंगे? आप ऐसे बोलेंगे कि एक बरगद का पेड़ और 10 पार्थेनियम? नहीं, यहां पे आप मेंशन करेंगे बायोमास पर यूनिट एरिया, कि जो बरगद का पेड़ है उसका कितना बायोमास होगा और पार्थेनियम का कितना बायोमास होगा per unit area. This is correct way, right. Population density निकालने का इस पर्टिकुलर केस में सही तरीका यही है, राइट, कि आप बायोमास काउंट करो, क्योंकि वो तो बहुत बड़ा पेड़, बरगद का पेड़ बहुत बड़ा हो गया, पार्थेनियम का बायोमास कितना होगा, बहुत कम, राइट। तो आप इसको नंबर के रेस्पेक्ट में निकालोगे आपको डाटा क्लियर नहीं मिलेगा, बट जब आप बायोमास पर यूनिट एरिया के रेस्पेक्ट में निकालोगे बेहतर मिलेगा आपको। आप किसी पॉन्ड में किसी फिश की बात कर रहे हैं, राइट, तो वहां पे रिलेटिव डेंसिटी की बात करोगे, पर यूनिट डेंसिटी आपको कितनी फिश मिल रही है, राइट। आप अगर किसी भी बैक्टीरिया के किसी कल्चर प्लेट में बैक्टीरिया के नंबर को काउंट करना चाहते हो तो एक एक बैक्टीरिया आपको काउंट करना हार्ड होगा, राइट। यहां पे आप क्या बात करोगे कि number of bacteria forming colony, कि बैक्टीरिया कितनी कॉलोनी बना रहा है, तो नंबर ऑफ कॉलोनी आप काउंट कर लीजिए। So this is again a way to find population density. Population density का बैक्टीरिया के केस में ये एक तरीका है कि उसकी कॉलोनी काउंट कर ली जाए। और कुछ अदर इनडायरेक्ट मेथड भी है। कुछ अदर इनडायरेक्ट मेथड में आप क्या देखते हो कि पग काउंट काउंट करते हैं हम। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप शेर के नंबर एक पर्टिकुलर एरिया में आप लॉइन को काउंट करने जा रहे हो, तो आप भाई लॉइन के सामने जाओगे तो वो वैसे ही खा जाएगा, आप काउंट ही नहीं कर पाओगे। आप सोच के देखिए, आप काउंट करने गए किसको? लॉइन को। बाद में आपको काउंट किया जा रहा है कि भाई आप कहां चले गए, समझ रहे हो, राइट। तो यहां पे आप क्या करोगे, उनके पग के जो मार्क है, उनके जो निशान हो गए है ना, चलने के जो निशान हो गए, उन निशान को काउंट कर लो या फिर उनके फीकल मैटर को काउंट कर लो। और कुछ इसी तरीके के इनडायरेक्ट मेथड में मार्क रिलीज रिकैप्चर टेक्निक भी आती है। यहां पे कुछ इनडायरेक्ट मेथड और है जहां पे हम मेंशन करते हैं कि मार्क मार्क कर लो, रिलीज कर दो, रिकैप्चर कर दो। एक और ये टेक्निक है, इसको भी हम इनडायरेक्ट मेथड में ही काउंट करते हैं। So this is about population density. अब हम बात करेंगे पॉपुलेशन ग्रोथ की। पॉपुलेशन ग्रोथ की बात करने से पहले आपको कुछ फैक्टर समझने होंगे जो पॉपुलेशन ग्रोथ को अफेक्ट करते हैं। The very first is competition, right. Competition effect करेगा। आप यहां पे देखेंगे कि आप यहां पे प्रेडेशन प्रेशर फील करेंगे कि एक जो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है उसके ऊपर प्रेडेशन का प्रेशर है, तो ऑब्वियस सी बात है वो भी उसकी ग्रोथ को डिसाइड करेगा। यहां पे जो एनवायरमेंटल फैक्टर है या एनवायरमेंटल कंडीशन है वो भी, वेदर भी बहुत में ज्यादा मैटर करेगा, राइट। तो जो पॉपुलेशन की ग्रोथ है कई सारे फैक्टर उसको क्या करेंगे, रेगुलेट करेंगे, राइट। पॉपुलेशन डेंसिटी को मैंने मेंशन किया, एन से डिनोट करते हैं। यहां पे भी आप पॉपुलेशन ग्रोथ की जब बात करेंगे तो आप मेंशन करेंगे एक पर्टिकुलर पीरियड के टाइम बाद, एक पर्टिकुलर समय के बाद कितनी ग्रोथ हुई। मान लीजिए इसको ऐसे समझ के देखते हैं कि एनटी से हम रिप्रेजेंट करेंगे कि जो population growth at time T है या पॉपुलेशन जो डेंसिटी है at time T, population density at time T. अगर मैं मेंशन करूं एन टी प्लस वन मतलब population density after time T plus one, right. इस तरीके से आप मेंशन कर सकते हैं। तो आप जब पॉपुलेशन ग्रोथ निकालेंगे तो आपको एनसीईआरटी में आपका एक फॉर्मूला दिया होगा कि पॉपुलेशन ग्रोथ कैसे निकालते हैं, कि पॉपुलेशन ग्रोथ कैसे निकालेंगे, एन टी प्लस वन मतलब आफ्टर टाइम टी कितनी ग्रोथ हुई, तो N T plus one is equal to N T जो इनिशियल थी, उस इनिशियल में आप चार कंपोनेंट को ध्यान रखिए, कौन कौन से, बर्थ रेट, कितनी बर्थ हुई और कितना इमिग्रेशन हुआ, मतलब बाहर से कितने मेंबर अंदर आए। अब इनको और एक्सप्लेन करूंगा, मतलब कितनी बर्थ रेट है प्लस कितना इमिग्रेशन है, कितने मेंबर आए, और इस वैल्यू को माइनस करोगे डेथ कितनी हुई प्लस यहां से इमिग्रेशन बाहर कितने गए, राइट। यहां पे चार शब्द और समझ लीजिए, राइट। ये फॉर्मूला आपको समझ में आया, एन टी प्लस वन मतलब आफ्टर टाइम टी कितनी जो ग्रोथ हुई वो क्या है, पॉपुलेशन ग्रोथ क्या है, कि आप मेंशन करोगे initial N T plus birth plus entry of population या entry of member of species, right, जिसको हम इमिग्रेशन बोल रहे हैं, माइनस करोगे इसमें डेथ रेट और एमिग्रेशन को जो यहां से मूव करके गए हैं। चारों वर्ड्स को समझिए एक एक करके। बर्थ रेट के बारे में आपको पता है, डेथ रेट के बारे में पता है। आप दो फैक्टर और समझिए कि किसी पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में जो पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है, एक तो तरीका होगा कि वहां पे क्या हो रहा है भाई, वहां पे बर्थ रेट हो रही है, मेंबर ऐड हो रहे हैं बाय बर्थ। हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि कहीं से बाहर दूसरी टेरिटरी से कुछ मेंबर उसी स्पीसीज के वहां पे एंटर हो जाएं, तो ये क्या कहलाएगा, immigration, I double M, immigration, मतलब एंटर कर रहे हैं, और इमिग्रेशन, ई से इमिग्रेशन, ई से एग्जिट, यहाँ से जितने एग्जिट कर रहे हैं मतलब इमिग्रेशन हो रहा है, राइट। तो ये चारों वर्ड पॉपुलेशन ग्रोथ को अफेक्ट करते हैं और ये उसको मेजर करने के तरीके भी है, राइट। आप जब बात करते हैं किसी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, अ, पॉपुलेशन की, तो वहाँ पे जो मेजर फैक्टर है वो कौन से हैं, या फिर आप ऑलरेडी स्टेबलाइज्ड एक कम्युनिटी की बात कर रहे हैं, ऑलरेडी स्टेबलाइज्ड एक पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं, वहाँ पे जो फैक्टर काम करेंगे मेजर फैक्टर वो बर्थ और डेथ होंगे। मेनली कौन होंगे? बर्थ और डेथ। बट अगर कोई न्यूली कॉलोनाइज अगर कोई पॉपुलेशन है या न्यूली कॉलोनाइज कम्युनिटी है, वहाँ पे आप उस पर्टिकुलर पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे इमिग्रेशन एक मैटर इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा, क्योंकि वो नई कॉलोनाइज हो रही है, बाहर से नए नए मेंबर ऐड हो रहे होंगे, तो वहाँ पे मेजर फैक्टर क्या होगा? इमिग्रेशन, राइट। ये हमने बात की पॉपुलेशन ग्रोथ की। अब पॉपुलेशन ग्रोथ के कुछ मॉडल है, राइट। अब हम बात करेंगे पॉपुलेशन ग्रोथ मॉडल्स की। ओके, तो जब हम बात कर रहे होते हैं ग्रोथ मॉडल की, तो ग्रोथ मॉडल में आपको दो टाइप के मॉडल देखने को मिलेंगे, राइट। आपको दो टाइप के ग्रोथ मॉडल देखने को मिलेंगे, एक को हम बोलते हैं एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मॉडल और दूसरे को बोलते हैं logistic growth model. Exponential growth model नाम से ही समझ में आ रहा है कि एक्सपोनेंशियल मतलब बहुत ज्यादा दर से, बहुत ज्यादा तेजी से नंबर इंक्रीज हो रहे होंगे। लॉजिस्टिक नाम से समझ में आ रहा है लॉजिकल मैनर में। अभी और डिटेल में समझेंगे लॉजिक, लॉजिकल या फिर लॉजिस्टिक को लॉजिस्टिक बोलना बेहतर है क्योंकि टर्मिनोलॉजी लॉजिस्टिक है, लॉजिस्टिक ग्रोथ मॉडल। सबसे पहले बात करते हैं हम एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मॉडल को। तो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जो मॉडल है, यहाँ पे आपको पहले से कुछ बात ध्यान रखनी होगी, नोट करके आप डालेंगे कि एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मॉडल फॉलो वहीं पे होगा जहाँ पे रिसोर्स अनलिमिटेड होंगे, जहाँ पे रिसोर्स अनलिमिटेड, रिसोर्स का मतलब फूड एंड शेल्टर, रहने के लिए और खाने के लिए बराबर काम मिल रहा हो, तो जो पॉपुलेशन है वो एक्सपोनेंशियल मैनर में ग्रो करेगी। यस, कि आप रिसोर्स दे दो अनलिमिटेड तो जो ग्रोथ होगी वो एक्सपोनेंशियल मैनर में होगी। इसका एक और मीनिंग ऐसे भी समझो कि जब आप हाथी की बात करते हो, एलिफेंट की बात करते हो, तो एलिफेंट बहुत ही धीरे-धीरे क्या करता है, रिप्रोड्यूस करता है, बट आप उस हाथी को भी अगर रिसोर्स अनलिमिटेड कर दोगे, उसके लिए फूड एंड शेल्टर अनलिमिटेड कर दोगे, तो उसकी भी पॉपुलेशन जो है वो एक्सपोनेंशियली ही ग्रो करेगी। यस, वो कैसे ग्रो करेगी? वो भी एक्सपोनेंशियली ग्रो करेगी, राइट। तो ऐसा आपको देखने को मिलेगा कहां पे, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मॉडल में। आप इस ग्राफ को भी समझिए, एक ग्राफ आपको देख दिया होगा कि यहां पे पॉपुलेशन डेंसिटी को with respect to time measure किया गया और यहां पे जो कर्व मिल रहा है वो जे शेप कर्व मिल रहा है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व मिल रहा है। यहां पे कुछ टर्मिनोलॉजी है समझिए, जैसे एन को हम पॉपुलेशन डेंसिटी रिप्रेजेंट करते हैं, टी को हम टाइम मेंशन करते हैं, एन टी लिखा हुआ होता है after period of time, after time T. R एक वर्ड यहां पे इन्वॉल्व होगा, that is called biotic potential, intrinsic rate of intrinsic rate of natural increase भी मेंशन करते हैं इसको, और इसी को हम बोलते हैं क्या, बायोटिक पोटेंशियल।
बायोटिक पोटेंशियल आप बर्थ माइनस डेथ को मेंशन करते हो। मान लो डेथ बहुत कम है, बर्थ बहुत ज्यादा है, तो आर की वैल्यू उतनी ही ज्यादा। हालांकि आर पे काफी डिटेल्ड डिस्कशन है, सिंपल वर्ड में समझ लीजिए, आर बोले तो बायोटिक पोटेंशियल कि किस, जब अब बायोटिक पोटेंशियल मैक्सिमम होगा कब, जब रिसोर्सेस अनलिमिटेड होंगे। आप इसका जब ग्राफ बनाते हैं population density with respect to time, तो आप देखेंगे D N by D T, D N मतलब after population density, change in population density D N by D T after time T, जो वैल्यू मिलेगी वो किसके मिले बराबर मिलेगी, D N by D T की वैल्यू क्या होगी, वहां पे आर इंटू एन मेंशन करोगे, R into N biotic potential into population density, R N value mention करोगे वहां पे आप। समझ रहे हो इस बात को? जो ग्राफ मिलेगा वो क्या मिलेगा, D N by D T is equal to R into N. और इसी को जब आप कन्वर्ट करेंगे लीनियर मैनर में, राइट, इसी को लीनियर वाली मैनर में कन्वर्ट करेंगे तो एन टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, एन टू की वैल्यू आपको चेंज देखने को मिलेगी और वो लीनियर मैनर में आप मेंशन करोगे N T is equal to N naught base E की पावर आर टी। इस तरीके से आप इसको मेंशन करते हैं। समझने की बात बात इतनी सी है कि जब आप एक्सपोनेंशियल मैनर की बात कर रहे होते हो, जब आप एक्सपोनेंशियल मैनर की बात कर रहे हो तो एक्सपोनेंशियल मैनर में आपको जे शेप कर्व मिलेगा और जो पॉपुलेशन बढ़ रही होगी वो बहुत ही मल्टीप्लीकेशन मैनर में बढ़ रही होगी। आप इसको एक स्टोरी के साथ भी समझ सकते हैं, आपकी एनसीईआरटी में ही एक स्टोरी भी दी हुई है। स्टोरी क्या है कि एक राजा और एक जो मंत्री था, मंत्री बहुत समझदार था, वो क्या कर रहे थे, चेस खेल रहे थे और राजा बोल रहा है चल तुम मेरे को हरा दो तो मैं तुमको जो मांगोगे वो दूंगा, राइट। तो सौभाग्यवश जो मंत्री होता है वो जीत भी जाता है, तो वो राजा कहता है चलो कुछ मांग लो, तो वो कहता है कि जितने इस चेस में खाने हैं आप हर खाने में मेरे को डबल करके अमाउंट रखते जाओ। राजा को लगता है अरे ये तो बहुत सिंपल है, कर देता हूं, क्या है, चावल के दाने ही तो बोल रहा है। तो जब उसने रखना शुरू किया तो बिन आधा जब चेस भरा उसी समय उसका पूरा खजाना खाली हो गया था। तो आप पावर ऑफ एक्सपोनेंशियल ग्रोथ को कम मत समझिएगा। So this is about exponential growth. Next बात करते हैं लॉजिस्टिक ग्रोथ की। तो अब हम बात करेंगे लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व की। इसको हम Van Horst Pearl logistic growth curve भी बोलते हैं। समझिए इसमें क्या है। जब आप लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व की बात करेंगे तो यहां पे पहली ही जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है कि जो रिसोर्स हैं वो अनलिमिटेड नहीं होंगे। रिसोर्स अनलिमिटेड नहीं होंगे। नेचर में एक्चुअली ऐसा ही मिलता है कि नेचर में आपको रिसोर्स अनलिमिटेड नहीं मिलते। और ये बात हर देश की, मैक्सिमम देशों की जो पॉपुल जो गवर्नमेंट है उनको भी पता है। इसीलिए वो क्या लेके आती हैं, फैमिली प्लानिंग के कंसेप्ट लेके आती हैं, क्योंकि वहां पे कंपटीशन ना बढ़ने लग जाए, लोग एक दूसरे को मारने ना लग जाएं रिसोर्सेज के लिए। इसीलिए वो क्या करते हैं, फैमिली प्लानिंग करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि हमारे पास लिमिटेड रिसोर्स है और तुम तुम ही खर्च कर दोगे इसको सारे को, तो आगे की जनरेशन क्या यूज करेगी। इसीलिए आप देखते हैं कि इस समय काफी ज्यादा रिसोर्स को बचाने के लिए कई सारे कदम उठाए जाते हैं और ये एक इंटरनेशनल मुद्दा है, राइट। ये अंतरराष्ट्रीय मुद्दा है कि हमको अपने रिसोर्सेज सेव करने होंगे, क्योंकि जो एयर की क्वालिटी है जो अगर आज आप अपनी कंट्री में डैमेज करोगे या अपनी अपनी कंट्री में डिक्रीज डाउन करोगे, दूसरे देशों पे भी उसका फर्क पड़ेगा। इसीलिए आप क्या बोलते हो भाई कि रिसोर्सेज लिमिटेड है, आपको उनको प्रॉपर तरीके से यूज करना होगा। जब आप लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व की बात करते हो तो यहाँ पे एक वर्ड यूज होता है that is called carrying capacity, के इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। पहले कैरिंग कैपेसिटी को समझ लेते हैं। कैरिंग कैपेसिटी क्या होता है कि कोई भी जो एरिया है, जिस एरिया की आप बात कर रहे हो, किसी भी इकोसिस्टम की बात कर रहे हो, तो वो इकोसिस्टम एक लेवल तक ही सपोर्ट कर सकता है पॉपुलेशन को विद रेस्पेक्ट टू रिसोर्स। उसके पास लिमिटेड रिसोर्स है, राइट, और उस रिसोर्स के रेस्पेक्ट में वो पॉपुलेशन को एक लिमिटेड मैनर में ही क्या कर सकता है, सपोर्ट कर सकता है। आप ऐसे सोच के देखो कि मान लो एक एरिया है, एक एनवायरनमेंट है जहां पे सौ आम है और वहां पे जो पॉपुलेशन है वो भी सौ है, तो मैक्सिमम एक पर्सन अपनी पूरी लाइफ में अगर एक आम खा रहा है तो वो मैक्सिमम सौ लोगों को ही सपोर्ट कर सकता है। तो पॉपुलेशन डेंसिटी कभी भी कैरिंग कैपेसिटी से ज्यादा नहीं जा सकती, इस बात को मार्क कर लो। मैं अलग से मेंशन कर रहा हूं, नोट डाल के मेंशन कर लो, कभी भी कैरिंग कैपेसिटी पॉपुलेशन डेंसिटी से ज्यादा नहीं जाएगी। मतलब जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो कैरिंग कैपेसिटी से कभी क्रॉस नहीं करेगी। जब आप लॉजिस्टिक ग्रोथ करके की बात करेंगे और इसको जब ग्राफ पे मेंशन करके देखेंगे तो आप जब पॉपुलेशन डेंसिटी और विद रेस्पेक्ट टू टाइम जब जाएंगे तो यहां पे आपको S shape curve, sigmoidal curve मिल रहा होगा। यहां पे जब आप बात करते हुए D N by D T की, तो यहां पे आप मेंशन करते हैं, फॉर्मूला याद रखिए, D N by D T is equal to R into N, मगर यहां पे K minus N upon K भी रखते हैं, carrying capacity minus population density upon carrying capacity, इस फॉर्मूला को आप रखते हैं, राइट। इसी ग्राफ में जब आप ऑब्जर्व करेंगे तो जब इनिशियल टाइम ए जब होगा, टाइम ए पे आप क्या देखेंगे कि कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा है, carrying capacity at time starting में कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा है और जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो ना के बराबर नेग्लिजिबल है। तो यहां पे जब आप क्या देखेंगे कि k माइनस एन, एन भी क्या है, नेग्लिजिबल है, तो k अपॉन के कट गया, तो जो D N by D T है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, आर इंटू एन, मतलब जो लॉज, जो हमने एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की बात की थी उसके बराबर। मतलब स्टार्टिंग में आपको एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मिलेगी, मगर एक टाइम पे आने पे जब कैरिंग कैपेसिटी जो है के बराबर पॉपुलेशन डेंसिटी पहुंच जाएगी तो आप k माइनस एन करोगे तो वो वैल्यू जीरो आ जाएगी, डिवाइड करोगे तो वैल्यू जीरो आ जाएगी, तो D N by D T की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। तो यहां पे पॉपुलेशन डेंसिटी की बात जब करेंगे तो पॉपुलेशन डेंसिटी जीरो के बराबर होगी, मतलब वो कंडीशन स्टेबलाइजिंग हो जाएगी। वो कंडीशन क्या हो जाएगी, स्टेबलाइजिंग हो जाएगी, वहां पे अब और ग्रोथ पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ती हुई नहीं दिखेगी, राइट। आप इस तरीके से समझिए कि जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, जैसे, जैसे ऐसे समझ के देखिए कि जो पॉपुलेशन डेंसिटी है ग्रास की, नंबर ऑफ ग्रास अगर मान लीजिए ऐसे समझिए कि नंबर ऑफ ग्रास अगर उनका साइज छोटा है तो उनके लिए कैरिंग कैपेसिटी ज्यादा होगी, राइट। और बहुत ज्यादा ग्रास है तो उसकी कैरिंग कैपेसिटी एक लिमिट तक ही होगी। समझ रहे हो इस चीज को? So this is about logistic growth curve. Logistic growth curve में आपको ध्यान रखना है D N by D T की वैल्यू स्टार्टिंग में अलग होगी, एंड में अलग होगी, और कभी भी पॉपुलेशन डेंसिटी कैरिंग कैपेसिटी को क्रॉस करके नहीं जाएगी, जबकि एक्सपोनेंशियल के केस में वो क्रॉस करके जाती है, वहां पे D N by D T की वैल्यू आर इंटू एन रहती है। यहां पे आपको कैरिंग कैपेसिटी के फैक्टर को जरूर मेंशन करना है और कैरिंग कैपेसिटी को कभी भी पॉपुलेशन डेंसिटी क्रॉस नहीं करेगी। So this is about exponential and logistic growth curve. Next अब हम बात करेंगे आगे, तो अब हम बात करते हैं लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन की। एनसीईआरटी में आपको लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन के रेस्पेक्ट में एक टॉपिक दिया हुआ है, उसको समझ के देखते हैं। आप ये बात समझिए कि जो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म है वो अलग-अलग तरीके से इवॉल्व होते हैं, राइट। उनकी जो, अ, फिटनेस की भी बात होती है, जब हम बात करते हैं सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, तो उसमें जो फिटनेस की बात होती है तो उनकी जो रिप्रोडक्टिव फिटनेस है और जो फिजिकल फिटनेस है वो हर ऑर्गेनिज्म की अलग-अलग तरीके से होगी। कुछ ऑर्गेनिज्म के ब्रीडिंग करने के तरीके अलग होंगे और उनके नंबर और उनकी फ्रीक्वेंसी भी अलग होंगी। फॉर एग्जांपल, कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो वंस इन द लाइफ ही रिप्रोड्यूस करेंगे, जीवन में बस एक बार रिप्रोड्यूस करेंगे। इसका बेस्ट एग्जांपल है bamboo and salmon fish, right. ये लाइफ में एक ही बार क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं। जबकि दूसरी तरफ कुछ ऑर्गेनिज्म की जो ब्रीडिंग तरीके हैं वो अलग-अलग अलग हैं, जैसे वो multiple time in the life आप क्या देखोगे, ब्रीड करेंगे और बेबी प्रोड्यूस करेंगे। For example bird and mammal, वो मल्टीपल टाइम बेबी प्रोड्यूस करते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो स्मॉल साइज के ऑर्गेनिज्म को बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करते हैं, राइट। ऐसा आपको, अ, जो वॉर्म्स वगैरह हैं उनमें देखने को मिलेगा, राइट। उनमें क्या होगा, आप देखोगे कि ऑयस्टर वगैरह के केस में कि यहां पे वो खूब सारे अंडे पैदा करेंगे, खूब सारे बच्चे पैदा करेंगे, राइट, मगर उनके साइज छोटे होंगे मगर नंबर बहुत ज्यादा होंगे। दूसरी तरफ कि आप देखोगे लार्ज साइज के बट कम बच्चे पैदा करेंगे, अगेन मैमल्स एंड बर्ड। तो यहां पे एक चीज समझिए, क्वेश्चन जिस तरीके से आ सकता है कि कंपटीशन सबसे ज्यादा किन में होगा। अगर आप कंपटीशन की बात करेंगे तो सबसे ज्यादा कंपटीशन आपको जो छोटे साइज के या जो लार्ज नंबर एक में जो ऑर्गेनिज्म बन रहे हैं एक साथ, उनमें सबसे ज्यादा कंपटीशन देखने को मिलेगा। क्योंकि जिस समय वो पॉपुलेशन के जो मेंबर हैं एक ही रिसोर्स यूज कर रहे होंगे, खूब सारे हैं, एक तो एक बच्चा एक समय पे पैदा हो रहा है, आप उसको आराम से फीड करा दोगे। एक साथ अगर तुम्हारे ट्विंस हो गए तो तुमको दिक्कत होगी, ट्विंस की जगह तीन हो गए तो दिक्कत होगी, अगर एक साथ चार हो गए तो दिक्कत होगी। आप सोच रहे होगे अरे चार, बेटा मैं डॉग की बात कर रहा हूं, ह्यूमंस की बात नहीं कर रहा, समझ रहे हो? हाँ, तो वहां पे थोड़ी और दिक्कत होगी। तो अगर एक समय पे कई सारे पॉपुलेशन, कई सारे मेंबर अगर कई सारे बेबी बर्थ कर रहे हैं तो उस समय कंपटीशन सबसे ज्यादा होगा, राइट। उनके बीच में जो जो कंपटीशन होगा वो सबसे ज्यादा होगा। So this is about life history variation.
Is it clear? Next हम बात करेंगे पॉपुलेशन के इंटरेक्शन की। समझते हैं पॉपुलेशन इंटरेक्शन को। तो जब आप बात करते हैं पॉपुलेशन इंटरेक्शन की, तो यहाँ पे पहला ही स्टेटमेंट बन के आता है कि कोई भी स्पीसीज धरती पे अकेली आइसोलेट मैनर में रहती ही नहीं है। हर स्पीसीज जितने भी मेंबर हैं वो कहीं ना कहीं इंटरेक्ट करते ही हैं एक दूसरे से, चाहे फूड चेन के रेस्पेक्ट में बात करो, चाहे फूड वेब के रेस्पेक्ट में बात करो, एक ऑर्गेनिज्म दूसरे से ऑब्वियस सी बात है इंटरेक्ट करेगा ही करेगा, राइट। कुछ नहीं तो उसको अपनी प्रोजेनी बढ़ानी है तो उस समय इंटरेक्ट करेगा ही करेगा, right. So no one species live in isolation, they all the time interact with one another, right. ये बात समझ में आ रही होगी। तो देखो जो इंटरेक्शन होते हैं वो तीन तरीके के हो सकते हैं कि एक में बेनिफिट मिल रहा हो, राइट, बेनिफिट में जब भी आप मिल रहा होगा तो आप पॉजिटिव साइन मेंशन करोगे, एक में जहां पे लॉस हो रहा हो नेगेटिव मेंशन करोगे, राइट, या तो फिर न्यूट्रल वाली कंडीशन होगी जीरो, कि ना कोई फायदा हो रहा ना कोई नुकसान हो रहा, राइट। तो इंटरेक्शन की इस रेस्पेक्ट में जब बात कर रहे होते हैं तो आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंटरेक्शन की बात करते हैं। एनसीईआरटी में आपका एक प्रॉपर चार्ट बना हुआ है, राइट। वहां पे आप देखेंगे कि सबसे पहले आप देखोगे कंपटीशन के बारे में। कंपटीशन में क्या होगा, कहने की बात है बस कंपटीशन अच्छा होता है, मगर नेचर की जब बात करोगे तो नेचर में हमेशा कंपटीशन बेकार है। कैसे बेकार है? क्योंकि दोनों को लॉस होता है। इकोलॉजी के रेस्पेक्ट में जब भी बात करोगे कंपटीशन बेकार चीज है क्योंकि दोनों को लॉस होगा। दूसरा आप देखेंगे प्रिडेशन। प्रिडेशन में आप क्या देखेंगे, एक को तो फायदा हो रहा है, जो प्रेडेटर है, शेर है, उसको तो खाना मिल रहा है, मगर जो प्रे है उसका नुकसान हो रहा है, वो अपनी लाइफ खो रहा है, राइट। दूसरा आता है इसी के रेस्पेक्ट में पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म की बात करेंगे तो जो पैरासाइट है उसको तो मजा आ रहा है, आराम से चूस रहा है, राइट, मगर दूसरी तरफ जो होस्ट है उसको नुकसान हो रहा है। फिर आता है एमेंसलिज्म। एमेंसलिज्म में आप क्या देखोगे, एमेंसलिज्म के केस में कि एक को तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, सॉरी एक को तो नुकसान हो रहा है और एक को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, एमेंसलिज्म। कॉमेंसलिज्म में एक को आप देखोगे फायदा हो रहा है और दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, राइट। म्यूचुअलिज्म में दोनों को फायदा होगा। आ रही है बात समझ में? ओके, सो ये अलग अलग तरीके हैं जिस तरीके से इंटरेक्ट करती हैं पॉपुलेशन। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रेडेशन की। ओके, तो जब आप प्रेडेशन की बात कर रहे हो तो, तो प्रेडेशन में आप क्या देखोगे, एक प्रेडेटर होगा और एक प्रे होगा। अच्छा, ये आपको बहुत कॉमनली देखने को मिलेगा जब भी आप एनर्जी फ्लो को जब देख रहे होते हैं, जब आप फूड चेन की बात कर रहे होते हैं। अच्छा, फूड चेन को ऑब्जर्व करके देखो कि जो घास है उसको कौन खा रहा है, प्राइमरी कंज्यूमर। उसको कौन खा रहा है, जिसको हम हर्बिवोर बोल रहे हैं, प्राइमरी कंज्यूमर। फिर उसको कौन खा रहा है, सेकेंडरी कंज्यूमर। सेकेंडरी कंज्यूमर क्या है, कार्निवोर है। फिर क्या उसको कौन खा रहा है, टॉप कार्निवोर। तो ऑब्वियस सी बात है प्रेडेशन ही तो है। जैसे एक बर्ड सीड को खा रही है, लॉयन डियर को खा रहा है, गाय घास को खा रही है, सब प्रेडेशन के ही केस है।
तो आप देखेंगे इस मैनर में फ्लो ऑफ एनर्जी काम करती है। इवन प्रेडेशन ही तरीका है फ्लो ऑफ एनर्जी का, बहुत कॉमनली, बहुत कॉमन तरीका है, ठीक है, राइट। साथ के साथ ये अदर स्पीसीज को भी कंट्रोल करती है, पॉपुलेशन के कंट्रोल में भी इन्वॉल्व होती है। फॉर एग्जांपल आप ऐसे समझ के देखिए कि एक कैक्टस की स्पीसीज थी, बाहर से एक लाई गई कैक्टस की स्पीसीज थी, राइट, और उस कैक्टस को प्रिकली पियर कैक्टस बोल रहे थे, और ऑस्ट्रेलिया में जब उसको लाया गया तो वहां पे उसको कोई, उसका कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं था, सॉरी उसको कोई खाने के लिए ही नहीं था, उसका कोई प्रेडेटर ही नहीं था, तो उसने बहुत तेजी से ग्रो किया और वहां की एग्जिस्टिंग को वो हार्म करने लग गई, खुद अपनी ग्रोथ बहुत ज्यादा बढ़ाने लग गई। फिर उसको कंट्रोल करने के लिए उसका फिर बाद में प्रेडेटर छोड़ा गया। तो आप क्या देख लो, पॉपुलेशन, पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में भी ये मदद कर रहा है और ये डाइवर्सिटी को बचाने में भी काम करता है। फॉर एग्जाम्पल एक जो स्टारफिश जो कि प्रेडेटर थी, पिस्टर जिसका नाम है, वो जब एक मीडियम से हटाई गई तो वहां एग्जिस्ट करने वाली अराउंड 10 इनवर्टिब्रेट स्पीसीज लॉस्ट हो गई ड्यू टू इंटर स्पीसीज कंपटीशन। तो प्रेडेटर का बहुत बड़ा रोल है। आप सोच के देखिए, जंगल का राजा अगर शेर हटा दिया जाए तो जंगल में अपने आप ही तबाही आ जाएगी, किसी को किसी का डर नहीं होगा, सब एक दूसरे में मार काट मचा देंगे। तो जो प्रेडेटर है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, और इवन ये नेचर के काम करने के तरीका ही है, नेचर के काम करने के तरीके में ही आता है कि प्रेडेटर अपने आप में नीचे वाली पॉपुलेशन को बहुत कंट्रोल में रखता है। और ऐसा नहीं है कभी भी प्रेडेटर मन चाहे जितना खाता जाए, ये कहने की बात होगी कि एक शेर था उसने जंगल के सारे जानवरों को मार के खत्म कर दिया, ऐसा कभी नहीं होता। वो प्रूडेंट नेचर शो करता है कि जितनी उसको जरूरत है वो उतने ही जानवर को खाएगा और एक बार खा देगा और अनवांटेड मार के नहीं फेंकेगा, राइट। तो उसका नेचर भी एक स्पेसिफिक टाइप का है कि राजा का नेचर राजा जैसा ही है। वो अलग बात है कि घोड़ा घास से दोस्ती कर लेगा तो खाएगा क्या, राइट। शेर अगर हिरन से दोस्ती कर लेगा तो खाएगा क्या, राइट। तो ऑब्वियस ही बात है, उसकी तो वो डिमांड है, वो कार्निवोर्स ऑर्गेनिज्म है, नेचर ने बनाया ही उसको ऐसा है, और उसको नेचर ने बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क के लिए बनाया कि उसको नीचे की जितनी भी पॉपुलेशन मेंबर है उन सबको कंट्रोल में भी रखना है, राइट। आगे समझते हैं कि कैसे, कैसे प्रेडेशन को अवॉइड कर सकते हैं, मतलब जो प्रे है वो अपने आप को कैसे बचाता है। ऐसा तो है नहीं कि शेर आया हिरन को खाने और शेर पूछ रहा है हिरन मैं तुमको खा लूं, और हिरन बोलेगा हाँ खा लो, ऐसा तो नहीं होगा ना, है ना, ऐसा नहीं होता ना नेचर में। ऐसा नहीं है कि जो प्रे है वो अपने आप को इजीली फूड बना देगा, नहीं, उसके पास भी बचने की टेक्निक है। हिरन बहुत तेजी से भागता है, है ना, बिजली की रफ्तार से उड़ता है, राइट। तो आप देखोगे कि एनिमल के केस में कैसे बचते हैं, तो कई सारे तरीके हैं। पहला एक तरीका है कि वो रन कर सकते हैं, एनिमल रन कर सकते हैं, और आप यहां पे मेंशन कर सकते हो एक कमाउफ्लेज एक टेक्निक है। जैसे जब जेब्रा की बात करते हो तो जेब्रा आप देखोगे कि जंगल में होगा तो वो छिप जाएगा उस कमाउफ्लेज के फिनोमिना के थ्रू। जंगल का जो आकार है उसी जैसा वो आकार अपना शो करेगा, उसी जैसा कलर वेशभूषा शो करेगा, और वो पता ही नहीं चलेगा वहां है। जैसे ग्रास ऊपर, ग्रास में जब रहता है तो उसको पता ही नहीं चलता वो है भी कि नहीं। दूसरा एक तरीका है मिमिक्री, कि कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो सच में डेंजरस है, जो पॉइजनस है, तो उनका जो प्रीडेटर है वो उनको खाने से कतराएगा। तो अब कुछ ऐसे मेंबर इंसेक्ट होंगे जो खाने में लजीज है, मगर वो अपना आकार, अपना वेशभूषा कैसा कर लेंगे, उस उस पॉइजनस वाले के जैसा कर लेंगे, जिससे जो उनका प्रीडेटर होगा वो उनको भी नहीं छुएगा। This is called mimicry. ये क्या एक मिमिक्री का तरीका है कि इस तरीके से भी बचा जा सकता है। समझ रहे हो, मिमिक्री बहुत मजेदार तरीका है। मिमिक्री में क्या हो रहा है आप समझ रहे हो ना, मिमिक्री में क्या हो रहा है? यस, एक और तरीका है कि जहां पे जो प्रे ही है, जो प्रे है वो अपने आप को थोड़ा सा चेंज कर ले, अपने अंदर क्या है पॉइजनस कंटेंट ले आए, तो उसको खाने वाला जो प्रेडेटर है वही कतराएगा उससे। फॉर एग्जांपल मोनार्च बटरफ्लाई का आप एग्जांपल पढ़ते हो, मोनार्च बटरफ्लाई क्या करती है, जब उसका लार्वा ग्रो हो रहा होता है तो वो एक वीड को खाता है जो पॉइजनस होती है, इसीलिए जब वो बटरफ्लाई बढ़ के बन के बड़ी होती है तो उसका जो प्रेडेटर जब भी उसको खाएगा तो वो प्रेडेटर भी खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए कि को इवोल्यूशन की भी बात हो रही है, को इवोल्यूशन या आप यहाँ पे को एक्सटेंशन की बात कर सकते हो, को एक्सटेंशन की बात कर सकते हो कि मान लो अगर वो बीड एक्सटिंक्ट हो जाए, अगर वो बीड एक्सटिंक्ट हो जाए जिसपे मोनार्च बटरफ्लाई का लार्वा फीड कर रहा है और अपने आप को थोड़ा सा पॉइजनस बना रहा है, अगर वो बीड एक्सटिंक्ट हो जाए तो ये मोनार्च बटरफ्लाई भी एक्सटिंक्ट हो जाए, क्योंकि उसका जो प्रेडेटर है वो तेजी से खाना स्टार्ट कर देगा, उसको पता चलेगा अरे इसका तो पॉइजन गायब हो गया। मगर को एक्सटेंशन बोल रहे हैं, मगर यहां पे अगर ये मोनार्च बटरफ्लाई एक्सटिंक्ट हो गई तो उसका बीड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, मगर बीड खत्म हुई तो उसका इस पे जरूर फर्क पड़ेगा। सो दिस इज हाउ कि जो प्रे है, एनिमल प्रे है, वो कैसे अपने आप को बचाते हैं। दूसरी तरफ अगर हम बात करें प्लांट की, तो प्लांट में तरीके कुछ अलग होते हैं। समझिए, प्लांट में प्लांट में प्लांट रन नहीं कर सकते। प्लांट के केस में क्या होगा, प्लांट रन नहीं कर सकते, और क्योंकि प्लांट रन नहीं कर सकते तो वो क्या करेंगे भाई, वो कुछ मॉर्फोलॉजिकल और कुछ बायोकेमिकल चेंज लेके आएंगे। आप देखें तो प्लांट को सबसे ज्यादा खतरा पता है किससे होता है, इंसेक्ट से, क्योंकि 25% ऑफ इंसेक्ट, इंसेक्ट ऑलरेडी कितने अधिकता में है, बायोडाइवर्सिटी में सबसे ज्यादा इंसेक्ट ही है, और इवन 25% इंसेक्ट कैसे होते हैं, फाइटोफेगस होते हैं, मतलब प्लांट को खाने वाले होते हैं। तो पौधों को जो सबसे ज्यादा खतरा होता है वो किससे होता है, इंसेक्ट से एक तरीके से। तो वो क्या करते हैं, इवन ग्रेजर भी है, घास खाने वाले जो कैटल्स हैं उनसे भी है खतरा। तो प्लांट क्या करते हैं, मॉर्फोलॉजिकल चेंज के केस में क्या करते हैं, वो अपनी सरफेस पे कांटे डेवलप कर लेंगे। जैसे आप देखते हो जितने भी कैक्टस देखोगे, सिट्रस फ्रूट देखोगे, बोगनवेलिया की बात करोगे, तो वो क्या करते हैं, अपनी सरफेस पे कांटे डेवलप कर लेते हैं, राइट, जिससे जो ग्रेजर है वो उनको ना खाए। कुछ ऐसे प्लांट है जैसे कैलोट्रोपस की बात करें तो वो कुछ ऐसे केमिकल प्रोड्यूस करते हैं जो डाइजेशन में प्रॉब्लम कर देंगे, जो हार्ट अटैक की हार्ट फेलियर वाले केसेस को रिपोर्ट कर देंगे, राइट। कैलोट्रोपस में वो कुछ केमिकल रिलीज करते हैं, वो क्या होते हैं, कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स होते हैं, जो क्या करते हैं, हार्ट प्रॉब्लम्स को क्रिएट कर देते हैं, राइट। तो प्लांट इस तरीके से अपने अंदर बायोकेमिकल चेंजेस लेके आते हैं और वो कंपोनेंट ऐड करते हैं, जैसे कैफीन हुआ, निकोटीन हुआ, राइट, कुछ केमिकल्स और ऐड कर लेते हैं जिसकी वजह से जो प्लांट्स हैं उनको खाना पसंद नहीं करते। तो दिस इज हाउ कि प्लांट कैसे अपने आप को बचाते हैं। तो ये हमने बात की प्रेडेशन की, राइट।
ये हमने बात की प्रेडेशन की, अब हम बात करेंगे कंपटीशन की। In case of competition condition थोड़ी सी अलग है। प्रेडेशन में आप क्या देख रहे हो, प्रेडेशन में एक को नुकसान हुआ, एक को फायदा हुआ। कंपटीशन में दोनों को नुकसान होगा। समझते हैं कंपटीशन में क्या होगा। तो कंपटीशन की अगर हम डेफिनेशन की बात करें और ओल्ड डेफिनेशन की बात करें तो यहां पे मेंशन किया जाता है कि जब इंटर स्पीसीज, मतलब एक एक ही स्पीसीज में इंट्रा स्पीसीज कंपटीशन जब होता है फॉर अ रिसोर्स, तो यहां पे आप कंपटीशन की कंडीशन को देखते हो। क्या बोला गया कि जब क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज किसी लिमिटेड रिसोर्स के लिए फाइट कर रहे होते हैं तो हम उसको कंपटीशन बोलते हैं। यहां पे दो शब्द हैं, ध्यान से समझना, क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज और रिसोर्स लिमिटेड। और इस बात को डार्विन ने भी सपोर्ट किया था, बट इकोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपटीशन इस तरीके से एक्सप्लेन नहीं होता। समझाऊंगा अभी कि नई डेफिनेशन क्या है, बट यहां पे दो एग्जांपल समझो कि क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज कहना क्यों सही नहीं है, राइट। कुछ साउथ अमेरिका की लेक की जब हम बात करते हैं तो वहां पे कुछ बर्ड्स हैं, दे आर फ्लेमिंगो, और कुछ छोटी छोटी मछलियां हैं, वो क्या करती हैं, दोनों फाइटोप्लैंक्टन और जू प्लैंक्टन को उड़ा रहे होते हैं, चट कर रहे होते हैं, राइट। तो आप क्या देख रहे हो, क्या क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज के बीच में इंटरेक्शन होगा जरूरी है? नहीं। यहां पे तो देखो एक बर्ड है और एक फिश है, तो क्लोजली रिलेटेड हुई नहीं। तो क्या जो रिसोर्स है वो कॉमन हो सकते हैं? हो सकते हैं। तो क्या क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज होंगी? जरूरी नहीं है। पहला पॉइंट क्लियर हुआ कि ये बात सही नहीं है। और देखो एक ये बात भी है कि ऐसा नहीं कि जब रिसोर्स लिमिटेड होते हैं तभी प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं, नहीं, जब रिसोर्स अनलिमिटेड भी होंगे ना तब भी ये बात दिक्कत करेगी, तब भी आपको कहीं ना कहीं दिक्कत देखने को मिलेगी। जैसे फॉर एग्जांपल एविंगडन एक टॉर्टोइज की स्पीसीज थी जो एक्सटेंट हो गई। क्यों एक्सटेंट हो गई? क्योंकि उस पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में आपने क्या किया, गॉट को इंट्रोड्यूस कर दिया। किसको इंट्रोड्यूस किया? गॉट को इंट्रोड्यूस कर दिया। और जैसे ही बकरी को इंट्रोड्यूस किया तो वो टॉर्टोइज शर्मीला था एक तरीके से, ऐसे कह सकते हो, जिस वजह से जिस वजह से उसने अपनी फीडिंग हैबिट को चेंज किया और वो धीरे धीरे एक्सटेंट हो गए। मतलब गॉट को इंट्रोड्यूस कर दिया, जबकि रिसोर्स अनलिमिटेड है, रिसोर्स खाना पीना बहुत सारा है, बट वो खा ही नहीं रहा, शर्मीला। तो इसको बोलते हैं इंटरफेरेंस कंपटीशन, राइट। यहां पे भी कंपटीशन है बट ये इंटरफेरेंस कंपटीशन है। तो देखो रिसोर्स अनलिमिटेड होंगे तब भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, तब भी कंपटीशन के केस बन सकता है, राइट। ये जरूरी नहीं है कि रिसोर्स अनलिमिटेड है, है तो वहां पे कंपटीशन नहीं होगा, नहीं, देखो रिसोर्स अनलिमिटेड है तब भी कंपटीशन हो रहा है। तो अब यहां पे निकल के आएगी नई definition, new definition of competition. तो नई डेफिनेशन कहती है कि कंपटीशन एक इंटरेक्शन है जिसमें दो स्पीसीज अपनी आर वैल्यू बायोटिक पोटेंशियल को डिक्रीज कर देते हैं, राइट। एनसीईआरटी ने एग्जांपल भी कोट किया है बेलेनस और कैथामेलस का, राइट। दोनों के दोनों बार्निकल है। जो बेलेनस है वो क्या है, वो सुपीरियर है, और जो कैथामेलस है वो क्या है, इंफीरियर है। जब भी बेलेनस होगा तो कैथामेलस की जो पॉपुलेशन है उसके जो नंबर है वो कम आपको देखने को मिलेंगे, बट जब आप वहां से बेलेनस को हटा दो तो कैथामेलस का नंबर क्या है, राइज हो जाएगा।
राइट। कैथामेलस का क्या हो रहा है, नंबर इंक्रीज हो रहा है, मतलब एक सुपीरियर है एक इंफीरियर है, एक ही प्रेजेंस में दूसरा वाला ग्रो नहीं कर पा रहा है, राइट। इसी को क्या बोल रहे हो कि कॉम्पिटेटिव रिलीज, कंपटीशन रिलीज, मतलब आप बेलेनस को हटा दो तो कैथामेलस क्या कर रहा है, ग्रो कर जा रहा है, तो या आप क्या कर रहे हो, कंपटीशन रिलीज कर रहे हो। So this is about new definition. New definition क्या कह रही है कि भाई कंपटीशन एक इंटरेक्शन है जिसमें वो अपने बायोटिक पोटेंशियल को कम कर ले रहे हैं। आया समझ में? नेक्स्ट इसी कंपटीशन के रेस्पेक्ट में हम बात करेंगे इफेक्ट ऑफ कंपटीशन की। चलिए आगे डिस्कस करते हैं effect of competition. Effect of competition क्या होंगे? तो इफेक्ट ऑफ कंपटीशन में क्या आता है, आपने समझा कि जो बायोटिक पोटेंशियल है भाई वो कम हो जाता है, आर वैल्यू क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। यहां पे गॉस प्रिंसिपल भी है। गॉस प्रिंसिपल में क्या बोला जाता है कि जब भी दो स्पीसीज, राइट, एक ही, एक ही रिसोर्स के लिए फाइट कर रही हैं, जब दो स्पीसीज एक रिसोर्स के लिए फाइट कर रही हैं तो उस केस में जो इंफीरियर वाली है वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी। आया समझे? जो इंफीरियर वाली है ना वो क्या हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी, और जो सुपीरियर वाली है वो सर्वाइव करेगी। आ रहा है समझ में? गुड। तो कैसे अवॉइड कर सकते हैं? अवॉइड करने का तरीका क्या है कि हम कंपटीशन को कैसे अवॉइड कर सकते हैं? कंपटीशन अवॉइड करने का तरीका है कि आप रिसोर्स को पार्टीशन कर लो, राइट। अगर आप दो भाई हो, एक ही घर में रह रहे हो, सेम टाइम में पढ़ने में दिक्कत आ रही है, तो आप क्या करो, एक दिन में पढ़ रहा है, एक रात में पढ़ रहा है, तो ये क्या होगा, रिसोर्स का पार्टीशन कर लिया। आपके पास एक ही टेबल है, एक ही लैंप है, उसी पे बैठ के पढ़ते हो, तो आप एक दिन में पढ़ रहा है, एक रात में पढ़ रहा है, रिसोर्स पार्टीशन कर दिया। बार्निकल एक बर्ड्स का एग्जाम्पल है, राइट। उसके केस में आप देखते हो कि डिफरेंट फीडिंग हैबिट है, राइट। डिफरेंट फीडिंग हैबिट यहां पे क्या कर रही है, रिसोर्स पार्टीशन को ही शो कर रही है। So this is about competition. Competition के बारे में हमने समझा, हमने प्रेडेशन समझा, कंपटीशन समझा। नेक्स्ट हम आगे स्टार्ट करते हैं। आगे समझिए एमेंसेलिज्म को। एमेंसेलिज्म में क्या आप देखोगे कि एक स्पीसीज को तो नुकसान हो रहा है और दूसरी जो स्पीसीज है उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, राइट। फॉर एग्जाम्पल जो पेनिसिलियम है, पेनिसिलियम जो है वो क्या कर रही है, पेनिसिलिन रिलीज कर रही है, और वो पेनिसिलिन क्या कर रहा है, जो बैक्टीरिया है जिसका नाम है स्टेफाइलोकोकस, उसकी ग्रोथ को ब्रेक रोक रहा है। तो जो पेनिसिलियम है उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मगर वो बैक्टीरिया की ग्रोथ को क्या कर रहा है, रोक रहा है, राइट। तो एमेंसेलिज्म में आप क्या देख रहे हो कि एक को तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा मगर एक की ग्रोथ रुक रही है, एक को प्रॉब्लम हो रही है। सो आप मेंशन कर सकते हो amensalism is a kind of interaction in which one species remain unaffected, एक स्पीसीज को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, while other is being harm, दूसरी को नुकसान हो रहा है, right. So this is about amensalism. Next commensalism की बात करते हैं। कॉमेंसलिज्म में क्या देखने को मिल रहा है कि कॉमेंसलिज्म में एक को तो बेनिफिट हो रहा है और दूसरी वाली जो है उसको कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा। फॉर एग्जाम्पल एक मैंगो ट्री है, मैंगो ट्री पे मान लीजिए कोई ऑर्किड है, राइट। ऑर्किड को ऊपर मैंगो ट्री के ऊपर होने से क्या फायदा मिल रहा है, उसको सनलाइट खूब सारी मिल रही है, मगर मैंगो ट्री को उससे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही। दूसरा इसी तरीके का एक एग्जाम्पल देखो, मान लीजिए एक भैंस है, गा-, गाय है, उसके ऊपर छोटे छोटे इंसेक्ट है और वो जो कई सारी क्या है, जो बर्ड्स हैं वो उसको खा ले रही हैं एक बार को, राइट, एक बार को वो खा ले रही हैं, राइट। तो कैटल्स के केस में यहाँ पे ऐसे बात बन सकती है, राइट। कई सारी जो वेल है पानी में, एक बात देखो कि जो वेल मछली है, वेल मछली के ऊपर कई सारी बार्निकल अटैच्ड है, तो वो वेल मछली उसको एक तरीके से क्या कर, खास फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि उसको हार्म नहीं हो रहा, वो पैरासाइट की तरह नहीं है, मगर उनको एक सहारा मिल जा रहा है। और वेल के पास कोई वैसे ही छोटी मछली वो बार्निकल चिपका है तो उसको कोई डिस्टर्ब करेगा नहीं, राइट। एक सी एनिमोन का, एक क्लाउन फिश का एग्जाम्पल है। सी एनिमोन के पास डर के मारे कोई नहीं आएगा, मगर वहां पे जो छोटी फिश है वो उसके पास छुप के बैठ जाएगी। तो ये कॉमेंसलिज्म के एग्जाम्पल है, राइट। यहां पे आप क्या देख रहे हो, आप मेंशन कर सकते हो इट इज एन एग्जांपल या फिर it is a kind of interaction in which one get benefited and other become unaffected, दूसरी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, राइट। आगे देखिए नेक्स्ट है पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म के केस में आप क्या देखते हो कि एक पैरासाइट होगा, एक होस्ट होगा। पैरासाइट क्या कर रहा होगा, पैरासाइट होस्ट पे रह के उससे क्या कर रहा है, न्यूट्रिशन ले रहा है, राइट, उससे रिसोर्स उसके यूज कर रहा है। अच्छा एक बात याद रखना कि कभी भी पैरासाइट के और होस्ट के इंटरेक्शन के बीच मोस्टली आप देखोगे पैरासाइट कभी भी किल नहीं करना चाहेगा होस्ट को, क्योंकि अगर होस्ट ही किल हो गया तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे पैरासाइट का भी कोई मतलब नहीं है, पैरासाइट भी खत्म ही हो जाएगा। जबकि प्रे प्रेडेशन में क्या देखते हो, प्रे प्रेडेशन में और पैरासिटिज्म में यही अंतर है कि प्रे प्रेडेशन में आप क्या देखते हो, वहां पे थोड़े समय के लिए इंटरेक्शन होता है और वो पूरा मार के खा जाता है। यहां पे आप देखो पैरासाइट और होस्ट के केस में थोड़े समय के लिए इंटरेक्शन नहीं होता, लंबे समय के लिए इंटरेक्शन होगा और वो मारने की कोशिश नहीं करेगा कि जान से ही मार दे, वो तो यूज करता रहेगा, अपना भी काम चलाता रहेगा। हालांकि इफेक्ट हो रहा है बट सो स्लो इफेक्ट है, यहाँ पे स्लो पॉइजन की तरह काम करता है ये, राइट। बट हाँ, इसको आप हटा भी सकते हो, आप इसके लिए यूज कर सकते हो, कई सारे तरीके के पैरासाइट को रिमूव भी कर सकते हैं, राइट। हाँ, तो यहां पे चलता है कोएवोल्यूशन। एक बात और समझिए कि यहां पे चलता है कोएवोल्यूशन कि पैरासाइट भी अपने आप को इवॉल्व करेगा और होस्ट भी अपने आप को इवॉल्व करेगा। पैरासाइट अपने आप को इवॉल्व करेगा कि मैक्सिमम बेनिफिट वो इससे कैसे ले पाए, होस्ट अपने आप को इवॉल्व कर पाएगा कि वो अपने आप को कैसे बचा पाए। फॉर एग्जाम्पल जब आप पैरासाइट्स की बात करते हैं, फॉर एग्जाम्पल टीनिया सोलियम देखा होगा, उसके पास हुक्स होते हैं, इजीली वो होल्ड कर लेते हैं। उनकी लाइफ स्टाइल अलग अलग होती है, वो डाइजेनिक लाइफ फॉलो करते हैं कि अलग अलग कई सारे और भी होस्ट हो सकते हैं। लिवर फ्लूक वगैरह के केस में आप देखते हो कि सिप भी है और वहां पे स्नेल भी है, राइट, अलग अलग लाइफ से होती है। वहां पे वो अपने अदर जो डाइजेस्टिव ऑर्गन है या अदर जो ऑर्गन्स है उनको थोड़ा सा लेस डेवलप करते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम को ज्यादा इवॉल्व कर लेते हैं, जिससे उनके नंबर और ज्यादा, उनके एग ज्यादा प्रोड्यूस हो, right. So this is about my dear friends parasitism. Parasitism and last one is mutualism. Mutualism को समझते हैं। इन केस ऑफ म्यूचुअलिज्म में आप क्या देखोगे, यहां पे दोनों को फायदा होगा। म्यूचुअलिज्म के केस में क्या होगा, दोनों को फायदा होगा, राइट। कैसे दोनों को फायदा होगा, एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। देखिए आप यहां पे समझिए कि एक पॉलिनेटर है और एक क्या है, प्लांट है। तो पॉलिनेटर जो है वो क्या करेगा, प्लांट पे जाके उसको सेप को सक करेगा, खाना मिल जाएगा उसको, और प्लांट को क्या बेनिफिट होगा कि उसके भाई पॉलन ग्रेन ट्रांसफर हो रहे हैं, उसके गैमीट ट्रांसफर हो रहे हैं, ये एक फायदा हो गया, राइट। दूसरा एक एग्जांपल आप देखते हो एल्गी और फंगस का, जिसको हम लाइकेंस बोलते हैं। लाइकेंस के केस में यहाँ पे भी म्यूचुअलिज्म काम कर रही है। एक माइकोराइजा एग्जांपल है जहां पे फंगस और रूट ऑफ हायर प्लांट्स आपको देखने को मिलेंगे, राइट। एक यूका प्लांट और मॉथ के बीच में इंटरेक्शन आपको देखने को मिलेगा।
राइट। एक वेस्प और एक वेस्प के केस में और एक फिग के केस में आपको इंटरेक्शन देखने को मिलता है। ये सारे एग्जांपल आपको एनसीईआरटी में मिल जाएंगे, यहां पे भी म्यूचुअलिज्म का केस मिलेगा, राइट। और एक ऑर्किड की बात करते हैं, ऑर्किड के केस में क्या होता है, मेडिटेरियन ऑर्किड में क्या होता है कि यहां पे जो ऑर्किड है ना, उसका जो स्ट्रक्चर है, उसका जो बनावट है वो कैसी है, मधुमक्खी के जैसी है, वी के जैसी है। जब मधुमक्खी उसके पास आती है तो अपनी सेक्सुअल डिजायर कंप्लीट कर रही होती है, राइट, उस ऑर्किड के साथ। और उस ऑर्किड को क्या फायदा, ऑर्किड को क्या फायदा हो रहा है कि उसके जो पॉलिन्स है ना वो दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाएंगे। ये भी एक एग्जांपल है म्यूचुअलिज्म का, भाई दोनों को फायदा मिल रहा है, राइट। हालांकि वहां पे इल्यूजन में ही है वो भी, समझिएगा और समझ भी रहे होंगे आप, राइट। वो क्या है, इल्यूजन में ही है। So this is about mutualism. यहां पे हमने कई सारे जो इंटरेक्शन है उन सभी की बात की, स्टार्टिंग विद कंपटीशन, हमने कंपटीशन देखा, पैरासिटिज्म देखा, प्रेडेटर देखा, एमेंसलिज्म देखा, कॉमेंसलिज्म देखा और म्यूचुअलिज्म देखा। सो ये सारे के सारे क्या है, इंटरेक्शन हमने जो देखे वो जो स्पीसीज के बीच में या पॉपुलेशंस के बीच में या कम्युनिटीज के बीच में इन्वॉल्व होते हैं, right. So this is all about this chapter ecology. मुझे उम्मीद है आप सभी इन सेशंस को देख के अपने आप को और इम्प्रूव कर रहे होंगे। और थैंक यू सो मच आप सभी के इतने प्यार के लिए, थैंक यू सो मच इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स के लिए, आप सभी का बहुत बहुत आभारी हूं मैं। और हमारा sankalp भारत पूरा का पूरा जो टीम है, पूरी की पूरी टीम है, वो आप सभी से बस इतनी सी गुजारिश कर रही है कि आपको अपने मार्क्स मैक्सिमम लेके आने हैं भाई, चाहे कुछ भी हो रहा हो दुनिया में, आपका उद्देश्य बहुत क्लियर होना चाहिए। इन द एंड कुछ भी मैटर नहीं करता, मैटर बस ये करता है तुमने क्या अचीव किया। हालांकि आज के इस पॉडकास्ट को मैं यहीं पे विराम देता हूं। शुक्रिया, आदाब, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इतना प्यार देने के लिए। Thank you so much.